दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Speciality Chemical Sector के एक कमपनी के बारे में जिसका नाम है Binati Organics Limited तो यहाँ पर हम लोग को जब भी इसका Annual Report चेक करेंगे Annual Report से कुछ डेटा निकालने के लिए कोसिस करेंगे, तो थोड़ा से टेकनिकाल हो सकता है तो जो chemist होता है जो chemistry में study करता है जो chemistry के उपर पढ़ाई अभी करता है उन लोग को अच्छा कासा समझ में आ सकता है अगर मेरे जैसा कोई आदमी हो जो इसको chemistry बिलकूल भी समझ नहीं आता है पुरा आरपार पार हो जाता है तो उनके लिए हम लोग क्या करेंगे उसका application के उपर जाएंगे तो उसका application की हिसाब से कौन सा sector में ज्यादा अच्छा कासा यहां पर work out कर रहा है और उसी sector जहां पर इसका product यूज होता है उसी sector का growth opportunity आगे क्या है तो उसके हिसाब से हम लोग इसका जो calculation करने के लिए कोसिस करेंगे आगे कितना तक यह sustain कर सकता है company और कितना growth opportunity हम लोग के पास है और उसके बार fundamental और financial भी चेक करेंगे तो दर हम लोग को उसका balance sheet के help भी पता चल जाए उसके बाद हम लोग technical analysis 6 setup में ही कोसिस करेंगे उसको solve करने की और यहां पर हम लोग कोसिस करेंगे जैसे की short term का target long term का target क्या हो सकता है और अभी के लिए कोई threat है और हम लोग को क्या entry price होना चाहिए detail में बात करेंगे तो मैं आसा करूँगा कि आप लोग complete video सही से देखिएगा आपको जबी आप लोग comment system में जबी पूज लेते हो कि यार इसका target क्या है इसका stop loss क्या है already में बात कर चुका होता हूं और अगर complete लागर हो आप लोग video नहीं देखिए होंगे तो वह मिस हो जाता है आप लोग देख सकते हो और यहां पर देखा जाए कि इसका market share 50% से ज्यादा है और इसका revenue जो जनेरेट करता है बीनती और इसका revenue में यह 50% से ज्यादा contribute करता है अगर यहां पर आप लोग product का नाम देखोगे तो काफी लंबा नाम दिखेगा और ATBS जो है यह बाला जो चीज है यह सबसे बड़ा इसका आप लोग बोल सकते हो कि इसका जो USP है that is ATBS है और यह ATBS जैसे कि बाहर से export होता था उसको अभी export बन करेके सीधा अभी खुद यह manufacture कर रहा है और यह बहुत आच्छा कासा है डिमांड है कहां पर डिमांड है वह भी में बता देता हूं construction में हो गया water treatment पे हो गया textile पे हो गया को समझे भी नहीं आता है antiskalants okay तो उसके इसाब से देखा जाए तो सब के सब growth opportunity के साथ इसका application से तो इसी सेक्टर में इसी सेग्मेंट में इसी product में काफी अच्छा कासा इंप्रूब हो सकता है यह हम लोग को समझ में आ रहा है राइट जो second हो गया IBB और NBB जो second वाला करेक्ट तो इसका जो यूज है फर्माटिकल हो गया speciality solvent हो गया या paint coatings और agrochemicals में इसका यूज होता है तो यह तो यह तो तीम से चार सेक्टर में बताया इसका भी अच्छा कासा आप लोग का growth opportunity दिख सकता है और अप लोग को पता है तो हम लोग को जिसी साब से इसका product के नाम के बारे में knowledge नहीं है इसका आज पर अप्लिकेशन आप लोग को उसके हिसाब से आपको prediction लगाना जारा सही रहेगा और जैसे कि other specialty chemicals product हो गया जैसे कि इसका जो आइबी हो गया या HP MTBE हो गया जो तोटल का अगर बात किया तो उसका भी अप्लिकेशन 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 अगर इसका product यूज होता है तो डिमार तो इतना जल्दी घटने वाला है नहीं उल्टा आगे बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है और इसके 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 इ सुस्टेनिबिलिटी तो ठीक ठाक है उसके साथ इसका growth का उपर भी आप लोग फोकस जादा करना चाहिए जिस हिसाब से यहाँ पर trading कर रहा है तो उसके हिसाब से आप लोग को काफी आप लोग बोल सकते हो कि एक बार portfolio में stock तो बिल्कुल भी होनी चाहिए और यहाँ पर अगर इसका जो financial highlights के उपर देखा जाए तो यहाँ पर आप लोग को दिखेगा कि FY19 के हिसाब से revenue थोड़ा सा घटा हुआ है और यहाँ पर देखा जाए तो 2016 से 2019 तो का अच्छा का सा growth दिखाया हुआ था लेगिन 2020 में यहाँ पर थोड़ा सा घटा हुआ है तो यहाँ पर थोड़ा बहुत बढ़ा हुआ है FY20 में जो की काफी समझदारी की बाद है काफी तारिफे वाली बात है और EBITDA margin के हिसाब से बात किया जे इसको तो आप लोग पिना तारिफ हुए मतलब रह नहीं सकते 43% का margin यहाँ पर EBITDA margin सो कर रहा है और ROC काफी impressive है काफी ज्यादा impressive actually 16 18 से 18 जितना तक घाटा हुआ था उसके आप 19 में बहुत अच्छा कासा बढ़ा हुआ है और FY20 और FY19 के बीच में अगर आप लोग करोगे तो छोटा से एक गिरावर दिखेगा लेकिन आप लोग का बात किया जे कि इतना ज्यादा जो ROC को इंप्रूब करना यह management का एक अच अच्छा कासा आप लोग को बढ़ते हुए देखने के लिए मिलेगा और यहां पे अगर बात किया जाए fundamental analysis की जैसे कि 13,588 क्रोड का market calculation है mid-cap company है और यहां पे ROC के उपर बात किया जाए तो यहां पे 36.4% के हिसाफ से दिखेगा जैसे कि हम लोग आनोल रुकिन में देख अगर PS comparison किया जाए, chemicals के उपर तो यहां पे ROC का अगर strong सब से दिखेगा यहां पे बीनती organics का और इसी के साथ साथ अगर PE comparison किया जाए तो बाकी सब के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा दिखेगा खाली सब से ज़्यादा अगर देखा जाए तो आप लोग को मिल जएगा पिडिलाइट इंडेस्ट्री का काफी higher valuation पे काम कर रहा है और उसका PE का ROC भी काफी अच्छा कासा है तो उसके हिसाब से compare के जाए अगर second में आ जाता है that is बीनती organics तो बीनती organics को आप लोग को इसका जो जिस हिसाब से PE है तो थोड़ा सा over value मेरे को लगता है तो आप लो time के लिए अगर आप लोग देखोगे तो consistently grow होता हुआ देखने के लिए मिलेगा कहीं पे भी आप लोग को कोई fluctuation नहीं देखने के लिए मिलेगा 2009 से 2020 तक अगर पूरा आकड़े आप लोग देखोगे completely growth story है तो यह consistently growth जिस हिसाब से profit कमा रही है बीनती organics तो उसके हिसाब स करूंगा debt की तो काफी कम debt है 0.27 करोड का debt 13000 करोड के साबने यह तो पूरा खो जाएगा और debt to equity ratio 0.00 something आया हुआ है जो कि 2 decimal number तक आया हो तो 0.00 यहां पे सो क्या है और यहां पे promoter holding काफी तबढ़तो देखने के लिए मिलेगा 74.1% का जो कि आप लोग को मतलब higher side में अगर देखा जाए तो काफी आच्छा का सा इसमें investor promoter holding आप लोग को देखने के लिए मिलेगा promoter holding last 3 साल में बरकर आ रहें कोई दिक्कत के बात नहीं है थोड़ा सा इभिन बढ़ा भी हुआ है 0.4-0.4% के हिसाब से DIA अपना जो holding है उसको भी बढ़ाय हुए है और FIA भी अपना holding है उसको भी बढ़ाय हुए है और public का holding जो है उसमें भी थोड़ा सा fluctuation आया हुआ है तो चोटा सा आमाउट यहां पर बढ़ते हुए नजर आयेगा और यहां पर सब का सब तो यहां पर बढ़ा हुआ है जो आप लोग बोल सकते हैं तो घटा किसका है तो आप लोग देख सकते हैं को यहां पर holding था 1.09 वह ट्रांसफर बाकिस सब में हो चुका है तो इसमें आ यहां पर आप लोग को दिखेगा लास्ट तीन साल में 365 क्रोड का अल्रेडी फ्री क्यास प्लोड जेनरेट किया हुआ है और EPS के उपर बात किया आजै काफी स्ट्रॉंग EPS है 27.5 का और ROE तो इसका बहुत ही हल्दी है that is 28.5% का तो इसके हिसाब से अगर बात किया आजै तो काफी स्ट्रॉंग fundamental काफी स्ट्रॉंग financial के साथ एक कंपरी खड़ी हुई है उसको साथ अभी अगर midcap में यह आप लोग देख रहे हो यह साहिद large के आप और higher large के आप segment में एंटर कर सकता है आगले कुछ साल में इसका technical क्या आप बोल रहा थोड़ा एक बार देख लेते है तो इसी breakout को अगर respond आप लोग करोगे तो एक बार यहां पे गिरावट दिखाया हुआ है तो इस गिरावट कितना सस्टेन कर सकता है कितना नहीं अगर इसको आप लोग जूब करके देखोगे तो यह वाला कितना सस्टेन कर सकता है और कितना नहीं हम लोग इसका जो अपर इसका जो आप लोग को दिखेगा एक कोंप्लीटली बुलीच सेग्मेंट तो यहां पर आप लोग को नजर में आएगा कि यहांप जो चोटा सा गिरावट हुआ था चोटा सा करेक्शन ही था उसमें कोई पाणिक होने का ज़रूत नहीं है इसका जो रन है बुल रन अभी ठिका हुआ है और one month के जिसाब से बात किया जए तो यहाँ पे भी आप लोग को एक आच्छा का सा bulldog देखने के लिए मिलेगा अच्छा slope के साथ अच्छा intensity के साथ तो total cool मिलाके बात किया जए तो यहाँ पे जितना गिरावट होता है वहाँ पे आप लोग अगर पीक करने के लिए कोसिस करते हो तो आप लोग को एक आच्छा कासा प्राइस पे आच्छा कासा मुनाफ़ा दिख सकता है करेक्ट अब मल्टी वेगर के पार्टन के इसा बात किया जाए तो अलेट तो मल्टी वेगर बनी चुका है लेकिन जैसे कि मैं आपको लोग को बात किया जो रेंज के बारे में बताने वाला हूं तो यहाँ पे अभी के लिए सिच्वेशन में अगर देखा जाए तो टॉंट मुविंग अबरेज के पास वान वीक बाला टॉंटी एक्षमेशन मुविंग अबरेज के पास ही पिक करने के लिए सो टाट आपको जो प्रॉफिट मार्जिन है वो ज्यादा इंकरीज हो सके और यहाँ पर बात किया जाए जाए चाफी अच्छा इसका जो आप लोग के साथ जितना वॉल्म सपोर्ण पर रहता है उसके साथ वो ज्यादा सबसे रहता है चाहे आप टुन्टी नाइंथ अफ डिसेंबर के बात कर लो या आप लोग सिक्स्त जानवरी के बात कर लो तो यहाँ पर जब भी उच्छा लाता है काफी लंबा उच्छा लाता है और लोग का सोट में एक अच्छा कासा मुनाफ़ा देख सकता है यह बला चाट अभी के लिए यही सो कर रहा है करें और यहाँ पे छोटा सा अप लोग एक्सपेट कर सेकते हो तो अगर छोटा छोटा चोटा कैंडल बनता है तो यहाँ पे आप लोग बोल सकते हो कि एक पर कॉ सबसे इंट्रेस्टिंग बात है निप्टी के साथ को रिलेशन तो निप्टी के साथ जो को रिलेशन है आप लोग को दिखेगा माइनस 0.02 तो माइनस 0.02 मतलब निप्टी कहीं पे भी भाग जाए इसको कोई फरक नहीं पढ़ने वाला आप लोग अराम से बीनती और्गानिक्स के साथ जुड़े रहिए निप्टी कहीं पे भी जाए उपर जाए नीचे जाए उसो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला यह अपने जागा अपने रास्ते में जाएगा निप्टी अपने रास्ते में जाएगा और यहां पे जो तो हाइकन सिन स्टॉकेश्टिक आरे साई में आप लोगों को देखिया होगा कि वान डे चार्ट में ओलेडी ओबर बॉट जोन सो कर रहा है आपका स्टॉकेश्टिक आरे साई तो उसके हिसाब से यहां पर अल्रेडी बहुत ज्यादा बाइंग हो चुका है अप लोगों को अभी तक सेलिंग सिखनल नहीं आया हुआ है तो जैसे कि मैं बताया है कि 1150 के आसपास के 1160 के आसपास के जब इतक जब इसका आज है तो यहां पे अगर आप लोग करते हो तो आप लोग का लंबी टाइम के लिए अच्छा इंवेश्टमेंट में रिटन मिल सकता है और वन मिल सकता है तो यहां पर 1 month की इस साथ से भाट कियाए तो means का means करीश्टमेंट है तो उसमें आप लोग को उस ही इसाथ से करना है तो मीड तर्म और लॉंग तर्म में हम लोग को हर जग चाहे फाइप था दिन का देख लिजिए चाहे है कि अप लोग को फुलिश ट्रेंड दिखेंगा बट सौट तर्म एक छोटा सा गिरावट है उसको अगर आप लोग रेस्पॉंड करते हो अच सही प्राइस पर आप लोग पीक करते हो तो आप लोग एक लंबा टाइम फ्रेम में अच्छा का सा रीटन मिल सकता है तो आज के लिए इतना ही बिनती ओर्गनिस का यह वाला जो अनलसिस था कैसा लगा आप लोग को मेरा बताना है वो भी कॉमेंट सेशन में कॉमेंट करके कोई भी डाउट आप लोग को पूछ सकते हैं तो आपका जो डाउट में अच्छे से क्लियर कर सको तो आपका आम लोग का जो कम्मुनिकेशन है वो टू साइड होना चाहिए ना की वान साइड और आपका अपना अपना फैमली का और अपना पोर्टफोलो का ख्याल अगते रहिए अगले व मच्च